हेलो किसान भाइयों, नमस्कार। कैसे हैं आप? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। YouTube channel smart fish farming में आप सभी का स्वागत है। मैं मत्स्य पालक, आपका दोस्त, आपका भाई आशीष यादव। किसान भाइयों, बहुत सारे किसान भाइयों का हमारे से एक क्वेश्चन रहा है, वो ये है कि अगर हम ग्रास कार्प का Yearling Size का Seed stock करते हैं, Yearling Size मान लीजिए जैसे कि 100 ग्राम, 150 ग्राम, 200 ग्राम का अगर हम Seed stock करते हैं अपने तालाब में और उसको केवल हम हरा चारा खिलाते हैं, हरा चारे में जैसे कि चरी हो गया, बरसीन हो गया, केवल वो खिलाते हैं, अलग से जैसे कि सरसों खली वगैरह या कमर्शियल फीड जो कंपनी फीड बनाती है वो सारी चीज़ें नहीं देते हैं, केवल हरा चारा खिलाते हैं, तो कितने दिन में एक Kg हो जाएगी, है ना। तो किसान भाई, मुझे लगा क्यों ना इस पर एक वीडियो बनाया जाए, तो इसी टॉपिक पे हम आज आप सबके सामने वीडियो लेकर के आए हैं, उसका आंसर हम आपको इस वीडियो में देंगे। तो किसान भाइयों, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, मेरे वीडियो को आप पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपको वीडियो के माध्यम से मछली पालन से संबंधित इसी तरह नई नई जानकारियां आप सबके साथ शेयर करते रहेंगे। तो किसान भाइयों, बने रहिए वीडियो के अंत तक। चैनल के एक छोटे से इंट्रो के बाद फिर आपको हम डिटेल से इस क्वेश्चन का आंसर देते हैं कि ग्रास कार्प का अगर हम Yearling Size का Seed stock करते हैं और केवल हरा चारा खिलाते हैं तो कितने दिन में एक Kg की तैयार हो जाएगी। तो किसान भाइयों, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपको बताते हैं कि Yearling Size का Seed अगर हम ग्रास कार्प का स्टॉक करते हैं अपने तालाब में और केवल हरा चारा खिलाते हैं तो कितने दिन में एक Kg की हो जाएगी। और उसके पहले किसान भाइयों, आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, आपने देखा होगा कि जितने सारे लोग यूट्यूब चैनल चलाते हैं, जितने सारे मत्स्य पालक हैं, वो खास करके अपने वीडियो में ग्रास कार्प को वरीयता ज़्यादा देते हैं, है ना। ग्रास कार्प के ऊपर मुझे लगता है हर चैनल पे तीन चार पाँच वीडियो तो होंगी होंगी। इसका क्या कारण है? क्योंकि ग्रास कार्प ऐसी मछली है जो ग्रास, जिसको हम घास बोलते हैं, घास खाना पसंद करती है। और हमारे देश में, हमारा देश कृषि प्रधान देश है, तो यहाँ पे हर जगह चरी बरसीन उगाया जाता है, क्योंकि कृषि प्रधान प्रधान देश होने के कारण बहुत सारे लोग खेती से जुड़े हैं और खेती से जुड़ने के साथ साथ मवेशियाँ भी पाल रखे हैं जिनको हरे चारे की ज़रूरत पड़ती है। तो वो सोचते हैं कि जैसे हम अपने मवेशियों को हरा चारा खिला रहे हैं उसी तरह हम ग्रास कार्प को भी खिला देते हैं। तो वो किसान भाई जो हैं, वो किसान भाई जो हैं ग्रास कार्प को ज़्यादा वरीयता देते हैं। इसी की वजह से हम यूट्यूब वाले, हम चैनल वाले ग्रास कार्प के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बनाते हैं, है ना, क्योंकि वो लो कास्ट में फार्मिंग की जाने वाली मछली है। ठीक है, तो अब टॉपिक पे आते हैं सीधे। ग्रास कार्प ईयरलिंग डालते हैं तो कितने दिन में हरे चारा खिला करके एक Kg हो जाती है। देखिए किसान भाई, किसी भी मछली का एक Kg का होना ये डायरेक्ट कोई आंसर नहीं दे सकता, उसके पीछे बहुत सारे सवाल रहते हैं, बहुत सारे सवालों के उसको आंसर चाहिए, उसके बाद वो बताएगा कि ये कितने दिन में एक Kg की हो पाएगी। जैसे कि आपका वाटर बॉडी कितना बड़ा है, यानी कि आपका तालाब कितना बड़ा, ठीक है, और आप जिस जहाँ पे रहते हैं वहाँ का क्लाइमेट कैसा है, ठंड का इलाका है या गर्मी का इलाका है। उसके साथ साथ आप डेंसिटी क्या रखते हैं, है ना, डेंसिटी मतलब कि कितने एरिया में कितना Seed stock की है। उसके बाद कि जो आपने सीड की क्वालिटी क्या है, जो आपने Seed stock किया है, बच्चा स्टॉक किया है, उसकी क्वालिटी क्या है, आप कहाँ से उसे परचेस किए हैं, अच्छे क्वालिटी का सीड है या नहीं है, और किस तरीके से आप मछली को खाना खिलाते हैं, कितना खाना खिलाते हैं। तो इस तरीके की बहुत सारी ऐसे सवाल होती हैं जो हम सबको अगर मालूम चलेगा तभी उसका एग्जैक्ट आंसर दे पाएंगे कि हाँ ये इतने दिन में एक Kg की हो जाएगी, है ना। क्योंकि ये सारी चीज़ें हम लोग को मालूम नहीं होता है, तो इसी की वजह से ये बताना थोड़ा सा मुश्किल होता है कि कितने दिन में हो जाएगी। हो सकता है आपने बहुत ज़्यादा हाई डेंसिटी की हो तो हमने बता दिया कि पाँच महीने में हो जाएगी, तो ना हो। आपने बहुत लो डेंसिटी की हो, हमने बता दिया छः सात महीने लगेगा, आपके पाँच ही महीने में तैयार हो जाएगी, तो आप सबको लगेगा कि इनको मालूम नहीं है। तो चलिए किसान भाई वीडियो में बताते हैं कि अगर आप एक अराउंड फिगर आपको बताते हैं, अगर आप पर एकड़ के हिसाब से अगर डेंसिटी आप ग्रास कार्प का पाँच हज़ार का रखते हैं, चार हज़ार से लेकर के पाँच हज़ार डेंसिटी रखते हैं पर एकड़ में, और आपके तालाब का एरिया आधे एकड़ से लेकर के एक एकड़ है, आप अपने ग्रास कार्प को दोनों टाइम चरी, बरसीन और जो भी मंडियों का वेस्टेज वगैरह होता है, सब्जियों का वेस्टेज वगैरह, अगर वो खिल दोनों टाइम खिलाते हैं, भरपूर मात्रा में मछली को खिलाते हैं, अगर वो अच्छे क्वालिटी का सीड है, सीड है और वो हंड्रेड ग्राम या हंड्रेड ग्राम प्लस है, ठीक है, और आपका क्लाइमेट जहाँ पे आप रहते हैं वहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंडी ना पड़ती है और ना बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ता है, गर्मी के दिन में गर्मी पड़ता है, ठंडी के दिन में ठंडी पड़ता है, है ना। तो इस तरीके का अगर आपका है तो मान के चलिए ग्रास कार्प आप सौ ग्राम करते हैं, हरा चारा, केवल हरा चारा देते हैं, अलग से कमर्शियल फीड, सरसों की खली वगैरह नहीं देते, मैंने केवल हरे चारे के बताया, तो कम से कम आपका छः महीना से लेकर के सात महीना आठ महीना तो लग ही जाएगा।
बहुत सारे लोगों का ये सवाल होगा कि हमने तो हमारी ग्रास कार्प को तो इस इतने साइज का Seed stock किया था, हमने तो चार ही पाँच ही महीने में एक Kg कर लिया। तो ऐसी बात नहीं हो जाती है। हमने भी ग्रास कार्प को तीन महीने तीन महीने से लेकर के साढ़े तीन महीने में एक Kg तक मेरी भी ग्रास कार्प हुई है। मैंने जब Seed stock किया था तब भी हमने वीडियो अपलोड किया है कि 30 अप्रैल को Seed stock किया था और जुलाई में हमने उसमें नेटिंग भी करके वीडियो बना करके दिखाया भी कि देखिए ये एक Kg आठ सौ ग्राम नौ सौ ग्राम तक की साइज की ग्रास कार्प हैं। वो डिपेंड, ये चीज़ें डिपेंड करता है कि आप उसकी डेंसिटी क्या रखे थे। हमने ग्रास कार्प की डेंसिटी बहुत ही कम रखी थी, पर एकड़ के हिसाब से मान लीजिए पाँच छः सौ पीस, चार सौ पाँच सौ पीस केवल रखी थी, और उसमें से सारी मछलियों का ग्रोथ आठ सौ नौ सौ एक हज़ार ग्राम नहीं हुआ था। पाँच सौ मछलियाँ अगर हमने स्टॉक किया था तो उसमें सौ से डेढ़ सौ पीस ऐसी ही मछलियाँ थी जिनका ग्रोथ ऐसा हुआ था, तो हो जाता। अगर आप एक एकड़ में सौ पीस या डेढ़ सौ पीस या पचास पीस रखते हैं, कोई भी मछली रखते हैं, जैसे कतला वगैरह रख लेते हैं, तो तीन चार महीने में एक Kg आपकी हो जाएगी। लेकिन अगर आप उसकी डेंसिटी को बढ़ा देते हैं, आपने जैसे देखा कि मैंने पचास पीस कतला स्टॉक किया था और वो चार से पाँच महीने में एक Kg हो गई, तो सारी मछलियों को छोड़िए, केवल कतला स्टॉक करते हैं, केवल कतला की फार्मिंग करते हैं, क्योंकि ये पाँच महीने में तो आराम से एक Kg हो जाएगी। लेकिन जब उसकी आप डेंसिटी बढ़ाएंगे, पर एकड़ में चार हज़ार पाँच हज़ार पीस डालेंगे, तो पता चलेगा कि चार महीने में मैक्सिमम आधे Kg की गई, चार सौ ग्राम, पाँच सौ ग्राम, छः सौ ग्राम तक की गई, है ना। तो आप जब मछली की डेंसिटी को कम रखेंगे तो ग्रोथ अच्छा होगा। तो ये डेंसिटी जो शब्द है फिश फार्मिंग में, डेंसिटी जो शब्द है इसका बहुत ज़्यादा महत्व है। अगर आप उसको हाई डेंसिटी करते हैं, ठीक है, अगर आप अपने तालाब में एरिएटर का प्रयोग करते हैं, एरिएटर नहीं है तो आप अगर आप पंप का प्रयोग करते हैं, पर डे पाँच घंटा छः घंटा आप उसमें पंप चलाते हैं, पंप से पानी चलाते हैं, वाटर को रिसर्कुलेट करते हैं या अलग से पानी डालते हैं, यानी कि उसी का पानी उसी में डालते हैं, तो जो मछली आपकी छः महीने में एक Kg होने वाली है वो पाँच ही महीने में हो जाएगी, क्योंकि उसे भरपूर ऑक्सीजन मिलेगा, उसे आराम फील होगा, है ना। तो आ, किसान भाइयों मान के चलिए अगर Yearling करते हैं, केवल ग्रास कार्प करते हैं, तो मिनिमम आपका छः महीने तो जाएगा ही सारी मछलियों को होने में 800, 900, 1000 ग्राम होने में छः महीने तो जाएगा। कुछ ऐसी मछलियां होंगी जो तीन महीने में भी, तीन चार महीने में एक Kg हो जाएंगे, लेकिन हमको कुछ नहीं करना। अगर हम 1000 पीस स्टॉक किए हैं और 10-20 पीस या 100 पीस अगर एक Kg की चली गई तो उससे हमें कोई प्रॉफिट नहीं होगा। और एक बात और जान लीजिए कि हमारे यहाँ एक Kg का ही मार्केट है। अगर आप ये चीज़ लिख के ले लीजिए, अगर आप अपनी मछली को एक Kg तक नहीं कर पाते हैं तो आप उससे अच्छा मुनाफा नहीं कमा पाएंगे, फिश फार्मिंग से अच्छी मुनाफा नहीं कमा पाएंगे। बशर्ते कुछ मछलियों को छोड़ करके, जैसे तिलापिया हो गई, सिंगी हो गई, देसी मांगुर हो गई, इन मछलियों को छोड़ करके ले लीजिए आप रोहू, कतला, mrigal, grass carp, common carp, silver carp, pangasius, Roopchanda, इन सारी मछलियों को अगर आप एक Kg तक नहीं ले जा पाते हैं तो आपको वो बेनिफिट नहीं मिलेगा जो बेनिफिट मिलना चाहिए।
तो किसान भाइयों, आशा करते हैं कि ये वीडियो देख करके आपको समझ में आ गया होगा कि अगर किस तरीके से हम ग्रास कार्प की फार्मिंग करें तो कितने दिन में एक Kg की हो जाएगी। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। सब्सक्राइब करके अधिक से अधिक हमें सपोर्ट करें, जिससे कि हम आप सबके लिए इसी तरीके का और सारी जानकारियाँ आप सबके लिए प्रोवाइड कराते रहें। तो किसान भाइयों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। और किसान भाइयों, अगर आप मछली पालन से संबंधित ऑनलाइन ट्रेनिंग लेना चाहते हैं हमारे द्वारा तो आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। आप देखिए साइड में हमारा व्हाट्सअप नंबर डिस्प्ले पे लिखा हुआ मिल जाएगा। और चलिए हम आपको अपना व्हाट्सअप नंबर बता भी देते हैं। हमारा व्हाट्सअप नंबर है six three eight six zero eight two seven zero four, यानी हिंदी में तिरसठ छियासी जीरो बयासी सात सौ चार। तो आ, किसान भाइयों, अभी के लिए आपसे विदा लेते हैं। कल एक इसी तरीके की और जानकारी लेकर के आप सबके सामने फिर उपस्थित होंगे। तो अभी के लिए नमस्कार, धन्यवाद।